आपका मूट कैसा है? टीवी पे आपको नरेंद्र मोदी जी का चहरा दिखेगा अदानी अंबानी का चहरा दिखेगा अश्वरिया राय अमिताब बच्चन नाश्टे हुए दिख जाएंगे दुबाई में वहाँ के राजा से गले मिल रहे हैं किसान जितना भी चिला ले मजदूर जितनी जोरों से चीखे उसे इस देश में मालुम है कि मुझे नियाए नहीं मिल सकता शुरुआत में मैं आप से माफी माँगना चाहता हूँ आज सुभे हमारी फ्लाइट में कोई टेक्निकल सा डिस्टर्बंस हो गया था इसलिए थोड़ी देरी होई और आपको यहाँ एक दो घंटे जादा हमारे ले ठहरना पड़ा इसके लिए माफी मांगता हूँ आपका मूट कैसा है ठीक है अच्छा है ठीक है रास्ते में बिहार के युवाओं का जोश बिहार की जो करांतिकारी हिस्ट्री है वो थोड़ा देखने को मिला अब हमारी भारत जोड़ो नियाई यात्रा बिहार से निकलेगी आप से मिलने का मौका मिलेगा आप से बाच्चीत करने का मौका मिलेगा ये हमने भारत जोड़ो यात्रा एक साल पहले की कन्या कुमारी से कश्मीर तक चले चार हजार किलोमेटर हर रोज बीस बीस पच्चिस तीस किलोमेटर चलते थे छे बजे उठकर और लाकों लोग हमारे साथ चले समुदर के तट से शुरू किया हिमाले तक पहुँच गए पुरा देश देखने को मिला युवाओं से बात की किसानों से मज़दूरों से साथ आट घंटे बात होती थी अलग-अलग लोगों से बात होती थी और फिर शाम को वो पंदरा बीस मिनट ऐसे हम अपनी बात रखते थे लोगों ने हम से पूछा चार हजार किलोमेटर चलने की क्या जरूरत होई कहा की देखिए राहुल जी चार हजार किलोमेटर शायद पहले कोई चला नहीं है आपको जरूरत क्यूं पड़ी मैं कहता था देखिए पूरा का पूरा सिस्टम जो है मीडिया का सिस्टम हिंदुस्तान का सिस्टम चुने हुए लोगों के हाथ में है नरेंद्र मोदी जी के हाथ में है मैंने अभी प्रेस वालों को मित्र कहा मगर हमारे मित्र विपक्ष की बाद टीवी पे तो नहीं दिखाते अगबानों पे तो नहीं दिख पढ़ाते सही ना वो टीवी पे आपको नरेंद्र मोधी जी का चहरा दिखेगा वो अदानी अम्बानी का चहरा दिखेगा उसके साइड पे आपको अश्वरिया राय अमिता बच्चन नाचते हुए दिखी जाएंगे डान्स करते हुए दो तीन क्रिकेट वाले दिखी जाएंगे मगर गरीब किसान मजदूर बेरोजगार युबा आपको नहीं दिखने वाला जैसे हजारों किसान बिल्ली के ओर चल रहे हैं उन पर टियर गयास चला जा रहा है चर्रे मारे जा रहे हैं मैंने दो दिन पहले किसानों से बात की फोन पे बात की एक्स आर्मी का जवान था उसके मूँ पे चर्रे मार दिये मैंने उससे कहा देखो आप पहले देश के लिए लड़ रहे थे जब आप सेना में थे तब आप देश के लिए लड़ रहे थे मीडिया में तो नहीं दिखेगा वहिया आप देख लो यहाँ पे आपको बारत चोड़ो निया यात्रा में हजारों लोगों की भीड दिखेगी मगर आप टीवी ओन करोगे तो सिरफ नरेंद्र मोदी जी का चेहरा दिखेगा वो सुना है वहाँ दुबाई में वहाँ के राजा से गले मिल रहे हैं दो तीन बार गले मिलेंगे तो वो टीवी पे दिखने को मिलेगा इसलिए 4000 किलोमेटर हमें हम चले क्यूंकि हम डाइरेक्ट जनता से बात कर रहे हैं मतलब यह जो टेलिवीजन वाले बिचॉली हैं इनको हमने परेक्परे कर दिया है भारत जोड़ो यात्रा पे हमने नारा दिया नहीं हमने नहीं दिया नारा भीड से निकला एक देने एक व्यक्ति बाहर दोड़ता हूँ आया पुलिस वाले नो उसको मारा पहले पहले इदर से आया इदर से पुलिस वालों ने रोका फिर दूसरी साइट से आने की कोशिश की फिर उसको दो तिन धक्के लगे अंत में वो दोड़ता हूँ आता है मेरे सामने ऐसे खड़ा होके कहता है राहुल जी मैं समझ गया मैं जानता हूँ आप क्या कर रहे हो मैंने का मैंने उससे पूछा बहिया बताओ क्या कर रहा हूँ कहता है नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोल रहे हो मैंने का बात तो सही है और फिर भाशन में मैंने कहा कि देखिए भीड से आवाज आईए भीड से नारा आया है नफरत के बाजार में महबत की दुकान खोल रहे है और सिर्फ मैं नहीं कोलता हूँ ये महबत की दुकाने आप सब के दिलों में है आपने देखा होगा कॉंग्रेस के किसी भी कारे करता को देखो हमारे नेताओं को देखो मुस्कुराते हुए चेहरे दिखेंगे टेंशन हो मुश्किल हो कठिनाईया हो कॉंग्रेस पार्टी के नेता कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता मुस्कुराते हुए देखेंगे सही देखो सारे के सारे मुस्कुरा रहे है दूसरी तरह बीजे पी के कारे करताओं को देखो ऐसे देखते है पूरी दुनिया को रोज ऐसे देखते है कि बाकी सब लोगों को कुछ नहीं मालूम RSS और BJP के लोगों को सब कुछ मालूम सोच है उनकी और देश में कोने कोने में नफरत फैलाते रहते हैं मनिपूर को जला दिया एक जाद को दूसरी जाद से लडाते हैं एक धर्ण को दूसरे धर्ण से लड़ाते हैं तो उनके हिंसा और नफरत के खिलाव हमने बारत जोड़ो यात्रा की और यह नारा दिया नफरत के बाजार में महबत की दुकान रास्ते में एक और बात पता लगी चार हजार किलोमेटर लाकों लोगों से मिले हमने पूछा भहिए बताओ यह देश में जो नफरत फैलरी है हिंसा फैलरी है क्रोध है इसका कारण क्या है मैंने यह सवाल हजारों बार लोगों से पूछा आम जनता से पूछा नई मोधी नहीं है मैं आपको बताता हूँ मोधी मोधी इस चीज़ का चिन है मगर मोधी कारण नहीं है कारण दूसरा है और किसानों ने मुझे बताया युवाओं ने बताया कि राहुल जी हर रोज हमारे खिलाफ कोई न कोई अन्याई किया जाता है हिंदुस्तान में गरीब लोगों को कमजोर लोगों को 21 सदी में न्याई नहीं मिल सकता और इसका नतीजा नफरत और हिंसा है और यह पिलकुल सही बात है गरीब व्यक्ति जितनी भी कोशिश कर ले किसान जितना भी चिला ले मज़़ूर जितनी जोरों से चीखे उसे इस देश में मालुम है कि मुझे न्याई नहीं मिल सकता रोज दिखता है उसको आप देखिए सबसे अमीर लोगों का नरेंद्र मोदी जी ने 14 लाख करोड रुपिया कर्जा मास किया है 14 लाख करोड रुपिया नरेगा में कितने लगते साल में कितने लगते कितने हमाट नरेगा का एक साल नहीं नहीं बजेट साल का नरेगा का पूरी के पूरी नरेगा को चलाने के लिए एक साल के लिए सत्तर हजार करोड रुपे सबसे गरीब लोगों के लिए एक साल में सत्तर हजार करोड रुपे और सारे के सारे अमीर लोगों ने कहा देखो ये पैसा जाया हो रहा है सत्तर हजार करोड रुपे मनरेगा में जाते है और 14 लाख करोर रुपे हिंदुस्तान के 10-15 सबसे अमीर लोगों का एक सेकंड में कर्जा माफ हो जाता है अकबार में नहीं आता क्यों क्योंकि अकबार उनके पहले एक अकबार था वो एक टेलिविशन था मीडिया एंडी टीवी उसको भी आदानी जी ने खरीद लिया तो जहां भी आप देखें किसानों की ओर देखो युवाओं की ओर देखो मजदूरों की ओर देखो आपको अन्याए अन्याए देखेगा 21 सदी है आर्थिक अन्याए 40 साल से सबसे ज़ादा बेरोजगारी ये हमारे सारे युवा ये टेलेफोन लिए घूमते है ये चाइना में बनता है इसका फाइदा चाइना के युवाओं को मिलता है रोजगार वो ले जाते है और होता क्या है चाइना का माल हिंदुस्तान के 10-15 अरब पती यहां बेचते है चाइना की युवाओं को फाइदा होता है चाइना की कंपनियों को फाइदा होता है और हमारे यहां 10-15 अरब पतीयों को फाइदा होता है और जो छोटे वियापारी है स्मॉल मीडियम बिजनिस वाले है छोटे कार खाने चलाते हैं उनके लिए क्या? उनके लिए GST उनके लिए नोट बन दी खतम कर दिया सबको आप किसी से पूछ लीजिए यहां पे इंडस्ट्री हुआ करती थी सारी की सारी बंद हो गई बिहार के लोग बाकी प्रदेशों में जाके मज़दूरी करते हैं कॉन्ट्रैक लेबर का काम करते हैं यहां पे 4 लाख शिक्षा के मजदूरी कर रहे है मजदूरी कर रहे है कॉंट्राक्ट पे है उनको एक दिन में निकाला जा सकता है तो यह आपको सब जगे दिखेगा अच्छा मैं आपसे सवाल पूछता हूँ हिंदुस्तान में पिछणों की कितनी अबादी कितनी 50% ठीक है दलितों की कितनी अबादी 15% आदिवासियों की कितनी अबादी 8% कितना हुआ 50, 15 और 8 कितना हुआ 73 73 हुआ न तो पिछणों की दलितों की आदिवासियों की अबादी 73% अब मैं आपसे पूछता हूँ हिंदुस्तान की सबसे बड़ी 200 कंपनियों में उनकी लिस्ट निकालो मैंने निकाली है और उनकी मालिकों की लिस्ट में आदिवासियों दलित और पिछड़े कितने हैं मुझे बताओ कितने हैं जीरो एक नहीं है चलो छडो ये बताओ उनकी सीनियर मैनेजमेंट में कितने हैं जीरो अच्छा बताओ मीडिया की कंपनी के मालिक OBC दलित आदिवासि कितने जीरो प्राइवेट हस्पतालों के मालिक बताओ जीरो प्राइवेट कॉलेज उनिवर्सिटी के जो बड़े बड़े संस्ताएं हैं उसमें बताओ कितने जीरो एक नहीं दिखेगा आपको अब एक काम करो कॉंट्राइक लेबर की लिस्ट निकालो मजदूरों की लिस्ट निकालो और उसमें उनके नाम पढ़ो आपको सारे के सारे दलित आदिवासि और पिछडे मिलेंगे उसमें थोड़े से जेनरल कास्ट के गरीब लोग मिलेंगे यहाँ पे जेनरल कास्ट के लोगें आपसे पूछता हूँ हिंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों में गरीब जेनरल कास्ट के लोगों के लिए कितनी जगे है मुझे बताओ जीरो नब्बे लोग इस देश को चलाते हैं नब्बे आईएस अपसर इस देश के बज़ेट को बाढ़ते हैं प्रदान मंत्री नहीं बाढ़ता MP नहीं बाढ़ते नब्बे आपसर देश के बज़ेट को बाढ़ते हैं वो चुनाव नहीं लड़ते कभी वो पर्मनन्ट रहते हैं चाहे कुछ भी हो जाए चुनाव कोई भी जीत जाए हार जाए कोई फरक नहीं यह नब्बे लोग वहीं के वहीं बैठे रहेंगे मुझे बताओ 90 में से 73 प्रतिश्रद वाली अबादियों के कितने लोग बाई और बैनों 90 अबसरों में से 3 पिछली वर्के उनको कोने में बठा रखा है 3 सी और एक आदिवासी बाई और बैनों अगर हिंदुस्तान की सरकार बजट में 100 रुपे खर्च करती है तो OBC अपसर 5 रुपे का निड़ने लेता है आदिवासी अपसर 100 रुपे में से 10 पैसों का निड़ने लेता है और दलिट अपसर 100 रुपे में से 1 रुपे का निड़ने लेता है मतलब अगर हिंदुस्तान की सरकार बजट में 100 रुपे कर्च करती है तो इस देश की 73 प्रतिशत आबादी सिरफ 6 रुपे 10 पैसे का निड़ने लेती है और उसमें मैंने माइनौरिटी की बात नहीं की उनको अलग रखा है वो भी 15 परसेंट है तो बात समझे आप वोट देते हो आप अपनी सरकार चुनते हो मगर 73 परसेंट लोगों के लिए ना कॉर्परेट इंडिया में जगे ना मीडिया में जगे ना बड़े उद्योगों में जगे ना ब्यूरोक्रिसी में जगे ना हाइकोर्ट में जगे है हाइकोर्ट कहा करा मेरे पास है 650 हाइकोर्ट के जज है उसमें से अगर आप 73 परसेंट वाले लोगों को देखो 650 में से 100 हाइकोर्ट के जज या दलित या आदिवासी या पिछड़े वर के मतलब आबादी आपकी GST का पैसा आपका आप देते हो आपने शर्ट खरीदी यह जो गुलाबी शर्ट पहने हो कितने रुपे की शर्ट थी है हाँ 300 400 रुपे की शर्ट है जितनी GST इन्हों ने दी उतनी ही GST इस शर्ट के लिए अदानी और अंबानी देंगे उतनी यह अगर 18% GST शर्ट के लिए देंगे 18% अदानी देगा इनकी आमदनी 50,000 रुपे उसकी आमदनी लाकों करोर रुपे जितनी GST यह देता है उतनी GST वो देता है वो महल में रहता है वो हवाई जायज में उड़ता है मगर जितनी GST हिंदुस्तान का मजदूर देता है उतनी GST अदानी देता है यह अन्याय है आपके GST का पैसा जाता है और आपकी कहीं भागिदारी है ही नहीं ना मीडिया में ना सरकार में ना कॉर्ट में ना प्राइवेट हस्पताल वाले सिस्टम में ना कॉलेज उनिवर्सिटी वाले सिस्टम में कहीं नहीं हो आप आपके लिए एक नई क्याटेगरी निकाली है कॉंट्रैक्ट लिबर एक दिन में आपको जूतमार के बाहर निकाला जा सकता है वो है 73 परसेंट लोगों की जगह सुबह उठो मजदूरी करो और अगर बात अच्छी नहीं लगी एक मिनट में आपको उठा के बाहर पेक देते हैं 73 परसेंट के साथ यह हो रहा है पूरे देश में हो रहा है इसलिए मैंने जाती जनगर्ना की बात उठाई मैंने का देखिए किसी को चोट लगती है पहला काम डॉक्टर कहता है भाईया देखो हाथ में चोट लगी है चलो एक्सरे कराओ हुआ होगा आपके साथ हुआ है भाईया एक्सरे कराओ अगर आपका हाठ तुखता है और अस्पताल जाते हो डॉक्टर कहता है मैं एक्सरे नहीं कराऊंगा एकदम आप उसको पकड़ते हो कैसे नहीं कराऊगे मुझे चोट लगी आपको X-ray कराना पड़ेगा क्योंकि X-ray से पूरा पूरा पता लग जाता है जाती जनगरना समाजिक X-ray है उससे सारे के सारे पिछणों को दलितों को आदिवासियों को गरीब जेनरल कास के लोगों को पता लग जाएगा कि इस देश में क्या हो रहा है और जाती जनगरना का मतलब आप समझो सबसे पहले सब लोगों को पता देंगे कि भहिया इस देश में पिछड़े कितने दलित कितने आदिवासि कितने जेनरल कास के कितने उसके बाद हम फाइनेंशल सर्वे कराएंगे कितना धन किस वर्ग के हाथ में है ये देश सोने की चिडिया कही जाती थी ये आज भी सोने की चिडिया है मगर भाईयों और बेहनों सोने की चिडिया आपके हाथ में नहीं है अदानी जी के हाथ में है इसलिए जाती जन्गरना से सब को पता लग जाएगा कि पिछड़ों के पास कितना धन है आदिवासियों के हाथ में कितना धन है गरीब जन्रल कास के हाथ में कितना धन है और ये एक परसेंट लोग अरब पती लोग बड़े बड़े ब्यूरोक्राट्स इनके हाथ में कितना धन है दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा ये बाई और बेनों कुरान्तिकारी कदम है आजादी जैसे हुई थी कुरान्तिकारी कदम सफेद कुरान्ती हरी कुरान्ती Computer Revolution Bank Nationalization वैसा ही एक कुरान्तिकारी काम है और मैं आपको बता रहा हूँ इसके बिना आप सब लोग भूके मर जाओगे कुछ नहीं बचेगा ना रोजगार मिलेगा ना आपके बच्चों के पास भविश्य होगा क्योंकि एक परसेंट लोग पूरा का पूरा धन उठाके ले जाएंगे इसलिए मैं कह रहा हूँ समाजिक नियाय का अगला कदम जाती जन करना है और कॉंग्रेस पार्टी इस काम को करके दिखा देगी कुछी दिन पहले हमने एक एतिहासिक कदम उठाया पहली बार हिंदुस्तान की हिस्ट्री में हमने कहा कि हिंदुस्तान के किसानों को हम लीगल गैरंटी दे के मेस्पी देंगे कानूनी गैरंटी वाली मेस्पी कॉंग्रेस पार्टी हिंदुस्तान के हर किसान को देने जा रही है एतिहासिक काम है जैसे ही मैंने जाती जंगर्ना की बात की नरेंद्र मोदी जी कहते है हिंदुस्तान में जात तो ही नहीं एक अमीर है एक गरीब है दो ही जात है पहले कहते थे मैं OBC हूँ अब कहते हैं दो ही जात है हमने MSP की गैरंटी थी बीजेपी के लोग कहते है कॉंग्रेस पार्टी एक करी नहीं सकती पहले हमारे बारे में कहते थे कॉंग्रेस पार्टी किसानों का कर्जा माफ नहीं कर सकती 22,000 रुपे कर्जा माफ करके हम ने दिखा दिया 2 मिनट में दिखा दिया 10 मिनट लगे उसको करने के लिए तो यही बाराज चोड़ो यात्रा का लक्ष है कि हम समाजिक ने आए आर्थिक ने आए इन चीजों की बात करें और इन चीजों की लड़ाई लड़े बीजेपी ने राम मंदिर का उदगाटन किया देखा आपने मुझे बताओ तीवी आप सब ने देखा आपने उदगाटन में एक गरीब व्यक्ति का चैरा देखा अम्बानी देखे अधानी देखे अविता बच्चन देखे नरेंडर मोदी देखे हिंदुस्तान के सारे सारे अरबपती देखे किसान देखा मजदूर देखा बेरोजगार युवा देखा तो फिर बात समझे ये नरेंडर मोदी जी 2-3% के लिए काम करते हैं ये पूरा ड्रामा जो चल रहा है आपके ध्यान को भटकाने का है TV वाले मिले हुए है मीडिया वाले मिले हुए है अदानी, अंबानी, नरेंद्र मोदी ये 10-15 लोगों की टीम है और इनका काम आपसे आपका जो GST का पैसा है वो चीनने का है वो लेने का है और 24 घंटे आपके ध्यान को इधर उधर करने का है देखो भईया उधर वो अश्वरिया राय नाच रही है ओ देखो भईया अमिता बच्चर ने डांस मारा ओ देखो भईया विराठ कोली ने चौका मारा ओ भईया देखो पाकिस्तान में लड़ाई हो गई ओ देखो चाइना में यह हो रहा है मगर हिंदुस्तान में कितनी बेरोजगारी है उसके बारे में नहीं बोलेंगे GST का पैसा कहा जा रहा है उसके बारे में नहीं बोलेंगे जाती जंगरना उसके बारे में नहीं बोलेंगे किसान की MSP उसके बारे में नहीं बोलेंगे कॉन्ट्राइक लेबर उसके बारे में नहीं बोलेंगे कभी नहीं दिखेंगा मेडिया पे दिखी नहीं सकता, वो आपका है नहीं, वो आपका है नहीं, तो ये हिंदुस्तान में लड़ाई है, ये लड़ाई है हिंदुस्तान में, एक तरफ 99 प्रतिशद लोग, उसमें 50% पिछडे लोग, 15% दलित, गरीब जनरल कास के लोग, आदिवासी, माइनोरी, ये सब, और दूसरी तरफ, चुनवे अरबपती, नरेंद्र मोदी, मीडिया, इसलिए हमने भारत जोड़ो, यात्रा में नियाई शब जोड़ दिया, आप सब आए, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी, इतने प्यार से आपने मेरी बात सुनी, और इतने जोश से आपने मेरा यहां स्वागत किया, दिल से आपका धनेवाद करना चाहता हूँ नमस्कार जेहिं